And welcome to art studying education. तो आज 17 फरवरी 2022 को जो फर्स्ट पाली में आपका मैथ का एग्जाम होने वाला था वो हो चुका है और हमारे पास क्वेश्चन अवेलेबल हो गए हैं, इसलिए हमने सारे क्वेश्चन को सॉल्यूशन करके आपके लिए ऑब्जेक्टिव का आंसर की लेके आए हैं। सारे क्वेश्चन को सॉल्व करके यहाँ पे हम आंसर की बताएंगे आपको। यहाँ पे हम आपको सॉल्व करके नहीं बताएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर हम सिर्फ आपको राइट आंसर करके बताएंगे और जितने क्वेश्चन आपको बताएंगे एकदम करेक्ट आंसर बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन अवेलेबल है वो है सेट जी। यहाँ पे देख लीजिए सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2022 मतलब मैथमेटिक्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, चौंसठ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाले वृत्त का व्यास क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए जो स्टूडेंट हमने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं वो आपका यहाँ पे 16 सेंटीमीटर निकला हुआ है। तो आपका फर्स्ट का राइट आंसर यहाँ पे जो हो जाएगा, फर्स्ट का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं सेकंड का क्वेश्चन क्या है। त्रिभुज ए डी ई एफ तथा त्रिभुज पी क्यू आर में दिया है कि कोण डी कोण डी इक्वल टू कोण क्यू तथा कोण आर इक्वल टू कोण ई, तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पे होगा आपका बी। चलिए देखते हैं आपका थ्री का क्या है। समीकरण युग्म two x plus three y equal to five तथा four x plus six y equal to fifteen का हल होगा। तो ये एक अद्वितीय हल होगा। तो थ्री का राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर का क्वेश्चन क्या है। यदि पैंसठ तथा 117 का मौसौ पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह के रूप में हो है तो एम का मान क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट फोर का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं फाइव का क्वेश्चन क्या है। टू टेन और ट्वेंटी का नौ सौ और नौ सौ का अनुपात क्या होगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन सॉल्व करके निकला हुआ है वो आपका बी हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे देखिए फाइव का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं सिक्स का क्वेश्चन क्या है। यदि किसी घनाभ की लंबाई एल, चौड़ाई बी तथा ऊंचाई एच है तो घनाभ का आयतन क्या होगा। तो देखिए स्टूडेंट घनाभ का आयतन होता है एल गुने बी गुने एच। तो यहाँ पे सिक्स का राइट आंसर यहाँ पे आपका ये हो जाएगा। चलिए देखते हैं सेवन का क्वेश्चन क्या है। टेन टेन दस डिग्री टेन पंद्रह डिग्री टेन पचहत्तर डिग्री टेन तीस डिग्री इक्वल टू क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट यहाँ पे आपका सेवन का राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। चलिए देखते हैं एट का क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण है। तो यहाँ पे जो हल करके आपका द्विघात समीकरण है वो है सी। तो एट का राइट आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, एट का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नाइन का क्वेश्चन क्या है। एक बेलन और एक शंकु के आधार समान है, यदि उनकी ऊंचाई समान हो तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पे जो आपका नाइन का हो जाएगा वो हो जाएगा डी, थ्री अनुपात वन। चलिए देखते हैं टेन का क्वेश्चन क्या है। एक्स अक्ष पर बिंदु जो बिंदुओं ए ए निर्देशांक माइनस वन जीरो और बी निर्देशांक फाइव कोमा जीरो के समान दूरी पर है तो क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए टेन का राइट आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, टेन का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं अलेवन का क्वेश्चन क्या है।
माइनस दस माइनस छः माइनस दो और दो चौंतीस में पदों की संख्या क्या होगा। तो यहाँ पे जो आपका एपी सॉल्व करके निकला हुआ है वो अलेवन का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेल्व का क्वेश्चन क्या है। बिंदु सिक्स माइनस फाइव का एक्स नियामक क्या होगा। तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, तो ट्वेल्व का राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टीन का क्वेश्चन क्या है। द्विघात बहुपद x into two x minus five minus three के शून्य का योग होगा। तो यहाँ पे देखिए थर्टीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा डी। थर्टीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डी। थर्टीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका डी हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टीन का क्वेश्चन क्या है। One plus two plus three dot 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 n के बराबर होता है। तो यहाँ पे फोर्टीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं फिफ्टीन का क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से कौन बहुपद है। तो यहाँ पे देखिए फिफ्टीन का राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका डी हो जाएगा। चलिए देखते हैं सिक्सटीन का क्वेश्चन क्या है। जितने भी क्वेश्चन हम आपको बताएंगे एकदम करेक्ट आंसर बताएंगे। देखिए सिक्सटीन का राइट आंसर है बारह मीटर ऊंचे खंभे की जमीन पर पड़ रही छाया की लंबाई फोर रूट थ्री मीटर है तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा। तो यहाँ पे सिक्सटीन डिग्री हो जाएगा, तो सिक्सटीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं सेवनटीन का क्वेश्चन क्या है। त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज में जिसमें कोण C equal to ninety degree हो तो कॉस ए प्लस बी का मान क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए सेवनटीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं एटीन का क्वेश्चन क्या है। बिंदुओं टू कोमा थ्री एवं माइनस टू कोमा थ्री के बीच की दूरी होगा। तो देखिए स्टूडेंट आपको अगर आपको बीच की दूरी का फॉर्मूला आता होगा तो ये क्वेश्चन आप जरूर सॉल्व किए होंगे। तो एट का राइट आंसर यहाँ पे देखिए, सॉरी एटीन का राइट आंसर यहाँ पे आप देख लीजिए, तो एटीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नाइनटीन का क्वेश्चन क्या है। एक बेलन तथा शंकु के आधार की त्रिज्या थ्री अनुपात चार के अनुपात में है तो उनकी ऊंचाई दो अनुपात तीन के अनुपात में है तो बेलन के आयतनों का अनुपात क्या होगा। तो देखिए स्टूडेंट नाइनटीन का राइट आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी का क्वेश्चन क्या है। यदि थ्री फोर फाइव सत्रह तथा एक्स का मान सिक्स हो तो एक्स का मान क्या होगा। तो देखिए ट्वेंटी का राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी वन का क्वेश्चन क्या है। Three four seven two seven six seven और नाइन का बहुलक क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट ट्वेंटी वन का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा सेवन। चलिए देखते हैं ट्वेंटी टू का क्वेश्चन क्या है। तेरह और उन्नीस के बीच समांतर माध्य क्या होगा। तो देखिए स्टूडेंट ट्वेंटी टू का राइट आंसर यहाँ पे आपका ट्वेंटी टू का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन क्या है। यदि द्विघात बहुपद x square minus p x plus four equal to zero के मूल बराबर हो तो पी क्या होगा। तो तेईस का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी फोर का क्वेश्चन क्या है। यदि ए और बी अभाज्य संख्या है तो ए और बी का लॉसो क्या होगा। तो ट्वेंटी फोर का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी फाइव का क्वेश्चन क्या है। बिंदु एक्स वाई की दूरी के मूल बिंदु से क्या होगा। तो ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा।
चलिए देखते हैं ट्वेंटी सिक्स का क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है? तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन क्या है, one plus tan theta plus sec theta into one plus cot theta minus cosec theta equal to क्या होगा? तो देखिए ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर यहाँ पे आपका डी हो जाएगा, टू। चलिए देखते हैं ट्वेंटी एट का क्वेश्चन क्या है, यदि एक वृत्त की परिधि टू पाई से बढ़ाकर फोर पाई कर दी जाए तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? तो ट्वेंटी एट का राइट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्वेंटी नाइन का क्वेश्चन क्या है, निम्न में से मूल बिंदु के मूल बिंदु के नियामक कौन है? तो यहाँ पे आपका बी हो जाएगा जीरो कोमा जीरो। चलिए देखते हैं थर्टीन का क्वेश्चन क्या है, x equal to minus five का आलेख किसी सरल रेखा होगी। तो थर्टीन का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा, मूल बिंदु से जाती हुई। चलिए देखते हैं तो थर्टी वन का क्वेश्चन क्या है, sine ninety degree minus theta equal to क्या होगा? तो यहाँ पे आपका कॉस थीटा हो जाएगा। थर्टी वन का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी टू का क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है? तो यहाँ पे आपका सी सही हो जाएगा, थर्टी टू का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी थ्री का क्वेश्चन क्या है, यदि सेक थीटा इक्वल टू तेरह बटा बारह हो तो कॉट थीटा का बराबर होगा। तो यहाँ पे देखिए थर्टी थ्री का राइट आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी फोर का क्वेश्चन क्या है, बिंदु ए बिंदु ए इंटू बिंदु ए तीन कोमा चार और यहाँ पे देख लीजिए तीन कोमा चार और माइनस तीन कोमा आठ है तो रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक होगा। तो यहाँ पर देखिए थर्टी फोर का राइट आंसर यहाँ पे आपका थर्टी फोर का राइट आंसर यहाँ पे आपका डी सही हो जाएगा, जीरो कोमा छः। चलिए देखते हैं थर्टी फाइव का क्वेश्चन क्या है, किसी वृत्त पर बारह बिंदु से कितनी स्पर्श रेखा खींची जा सकती है? देखिए थर्टी सिक्स का राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो थर्टी सिक्स का सॉरी यहाँ पे थर्टी फाइव का देख लीजिए, थर्टी फाइव का राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी सिक्स का क्वेश्चन क्या है। देखिए थर्टी सिक्स का साइन तिरसठ डिग्री बट्टा कॉस सत्ताईस डिग्री का मान क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए थर्टी सिक्स का ऑप्शन हम बी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी सेवन का क्वेश्चन क्या है, द्विघात बहुपद x square plus one by six x minus two के शून्यक होगा। तो देखिए थर्टी सेवन का ऑप्शन यहाँ पे आपका सी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी एट का क्वेश्चन क्या है, समांतर श्रेणी दस सात चार का तीसवां पद क्या होगा? तो यहाँ पर थर्टी एट का ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं थर्टी नाइन का क्वेश्चन क्या है, यदि टेन थीटा इक्वल टू आठ बटा पंद्रह हो तो कॉसेक थीटा का मान क्या होगा? तो थर्टी नाइन का ऑप्शन यहाँ पे आपका ए सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी का क्वेश्चन क्या है, वन से एक सौ तक का सभी प्राकृतिक संख्या का योग क्या होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन आपका फोर्टी का बी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी वन का क्वेश्चन क्या है, दो चर एक्स और वाई में रैखिक समीकरण A x plus B y plus C zero हो तो कितने अधिकतम हल संभव होगा? देखिए फोर्टी वन का ऑप्शन यहाँ पे आपका ए सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी टू का क्वेश्चन क्या है। समांतर श्रेणी समांतर श्रेणी एक चार सात दस का कौन सा पद अठासी होगा? यहाँ पे देखिए फोर्टी टू का ऑप्शन यहाँ पे सी सही हो जाएगा थर्टी। चलिए देखते हैं फोर्टी थ्री का क्वेश्चन क्या है। बिंदु माइनस तीन माइनस पाँच किस पाद में स्थित है? यहाँ पे आपका तृतीय पाद हो जाएगा, फोर्टी थ्री का ऑप्शन यहाँ पे सी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी फोर का क्वेश्चन क्या है। टू कॉस स्क्वायर साठ डिग्री का मान क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए फोर्टी फोर का ऑप्शन यहाँ पे डी सही हो जाएगा, वन बाई टू। चलिए देखते हैं फोर्टी फाइव का क्या है क्वेश्चन। निम्न में से किस द्विघात बहुपद के शून्य का योगफल तीन तथा गुणनफल माइनस दस है तो क्या होगा? यहाँ पे पूछ रहा है आपसे द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद देखिए फोर्टी फाइव का ऑप्शन यहाँ पे आपका सी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी सिक्स का क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा संख्या एक घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती? यहाँ पे आपका कोई भी माइनस में जो मान रहेगा तो वो प्रायिकता नहीं होता है। यहाँ पे फोर्टी सिक्स का ऑप्शन यहाँ पे आपका बी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी सेवन का क्वेश्चन क्या है। सबसे छोटी भाज्य संख्या और छोटी अभाज्य संख्या का मौसम कितना होगा? यहाँ पे वन हो जाएगा तो फोर्टी सेवन का ऑप्शन यहाँ पे ए सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी एट का क्वेश्चन क्या है। एक धातु का घन जिसकी भुजा एक सेंटीमीटर को खींचकर चार मिमी व्यास एक तार बनाया गया है। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन कुछ सॉल्व करके नहीं निकला हुआ है, यहाँ पर मैं श्योर नहीं हूँ, इसलिए मैं आपको ये क्वेश्चन नहीं बताऊंगी। अगर मैं श्योर हो जाऊंगी तो आपको कमेंट बॉक्स में लिख दूंगी, कमेंट बॉक्स में आपको पिन कर दूंगी, ठीक है। फोर्टी एट का ऑप्शन यहाँ पे मैं श्योर नहीं हूँ। चलिए देखते हैं फोर्टी नाइन का क्वेश्चन क्या है। One plus tan square theta equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, तो फोर्टी नाइन का ऑप्शन यहाँ पे ए सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं फिफ्टी का क्वेश्चन क्या है। यदि दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएं में तीन अनुपात चार का अनुपात है तो उनकी परिमापों का अनुपात क्या होगा? यहाँ पे देखिए फिफ्टी का ऑप्शन यहाँ पे ए सही हो जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट, मैंने जितने भी क्वेश्चन फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करके आपको बिल्कुल करेक्ट क्वेश्चन बताए हैं, और बचा आपका फिफ्टी क्वेश्चन। तो अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे हम फिफ्टी क्वेश्चन सॉल्व किए, इसलिए हम जल्दी यहाँ से आपको अपलोड करके कर दिए हैं। अगर आपको फिफ्टी क्वेश्चन और चाहिए तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, वहाँ पे आपको सॉल्व करके, अगर सॉल्व करके आप देखना चाहते हैं तो मैं सॉल्व करके भी अपलोड कर दूंगी, बस आप कमेंट कीजिएगा। अगर आपको वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जितने भी आपके एग्जाम होंगे उसका आंसर की यहाँ इस चैनल पर अपलोड हो जाएंगे। इसलिए अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.